हेलो स्टूडेंट्स, मैं CA Manoj Gupta Mittal commerce classes से। Mittal Commerce Classes जो कि जाना जाता है पूरे North India में हाईएस्ट सिलेक्शंस देने के लिए, लगातार सीए में हाईएस्ट सिलेक्शंस हो रहे हैं यहाँ से। चलिए आज हम बात करने वाले हैं CA Intermediate का पेपर नंबर फोर टैक्सेशन। टैक्सेशन का हम past exam analysis, ABC analysis और sure success strategy पे आज बात करेंगे। इससे पहले आपको बता दें कि जो तीन पेपर और हैं, पेपर नंबर वन टू थ्री इसके वीडियोज आ चुके हैं और पेपर नंबर फाइव से लेकर एट तक के वीडियोज आने वाले हैं। एमटीपी के वीडियोज, आरटीपी के वीडियोज और और भी रिलेवेंट वीडियोज जैसे अमेंडमेंट के वीडियोज हैं वो भी आएंगे, पास्ट एग्जाम पेपर्स के सॉल्यूशन के वीडियोज भी। तो और भी आपके एग्जाम से और आपके कोर्स से रिलेटेड वीडियोस लगातार इस चैनल पे आने वाले हैं, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन दबा के रखें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पास्ट एग्जाम एनालिसिस। देखिए पास्ट एग्जाम एनालिसिस में हम क्या करते हैं, पिछले कुछ सालों में जो पेपर हुए हैं एग्जाम के, उनमें कौन से चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। तो उससे आपको देख के पता चल जाता है कि कौन सा चैप्टर कितना इंपॉर्टेंट है, कितने ज़्यादा क्वेश्चन कौन से चैप्टर से आ रहे हैं, ठीक है। इस इस एनालिसिस को हम पास्ट एग्जाम एनालिसिस बोलते हैं। तो सबसे पहले हम पास्ट एग्जाम एनालिसिस के, के लिए चलते हैं। चलिए देखिए यहाँ पर ये पास्ट एग्जाम एनालिसिस है। अच्छा हम बता देते हैं ये जो फाइल है, Pdf फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है Mittal Commerce Classes, आप वहाँ पे टाइप कर सकते हैं टेलीग्राम पे जाके, वहाँ से मिल जाएगा। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ, वहाँ से क्लिक करके भी हमारे चैनल पे जा सकते हैं और ये फाइल्स आप डाउनलोड कर सकते हैं वहाँ से। चलिए तो अब हम देख रहे हैं यहाँ पर मई 2022 के लिए पास्ट एग्जाम एनालिसिस है। तो पास्ट एग्जाम एनालिसिस है, पिछले आठ एग्जाम का एनालिसिस किया गया है। छह एग्जाम को ग्रीन क्यों किया गया है, क्योंकि इससे पहले पैटर्न थोड़ा सा अलग था, पैटर्न चेंज हुआ है, इसलिए हमने लास्ट के छह लास्ट के छह एग्जाम का ही हमने क्या लिया है, एवरेज लिया है। कुछ सिलेबस भी चेंज हुआ, पैटर्न भी चेंज हुआ, that's why हमने यहाँ पर ये लास्ट वाले छह अटेम्प्ट का ही एवरेज किया है। अब हम देखते हैं यहाँ पर chapter number one basic concept. तो बेसिक कॉन्सेप्ट है यहाँ पर फोर मार्क्स का क्वेश्चन केवल एक बार आया है, बाकी क्वेश्चन नहीं आ रहा है इससे, इसका एवरेज जीरो है। Chapter number two residential status, ठीक है, रेजिडेंशियल जो स्टेटस वाला है तो यहाँ पर फाइव मार्क्स का एवरेज है और हर बार पूछा जा रहा है, केवल एक बार नहीं पूछा गया नवंबर नाइनटीन में, बाकी हर बार पूछा जा रहा है। इसके बाद में चैप्टर नंबर थ्री है incomes which do not form part of the total income, मतलब exempted income, section ten exempted income की बात हो रही है यहाँ पर। तो ये यहाँ पर दो नंबर का एवरेज है, लेकिन ये आठ में से केवल तीन बार पूछा गया है। इसके बाद हम चलते हैं heads of income. Heads of income में देखेंगे हम तो यहाँ पर सैलरीज, सैलरीज एक नंबर का एवरेज है, तीन बार पूछा गया है, आठ में से तीन बार पूछा गया। इसके बाद हाउस प्रॉपर्टी है, हाउस प्रॉपर्टी को चार बार पूछा गया है, आठ में से चार बार पूछा गया, तीन नंबर का एवरेज है, ठीक है। और बिजनेस प्रोफेशन जो है उसका उस वो भी चार बार, वो तो केवल तीन ही बार पूछा गया है, आठ में से केवल तीन बार पूछा गया, तीन नंबर का एवरेज है।
कैपिटल गेन्स है, इसका सात बार पूछा गया है और छः नंबर का एवरेज आ रहा है। इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज है, ये पांच बार पूछा गया है, दो नंबर का एवरेज आ रहा है। इसके बाद में ये देखिए क्लबिंग की बात आ रही है, अदर पर्सन की इनकम को इंक्लूड करना मतलब क्लबिंग, तो क्लबिंग ऑफ इनकम है, थ्री मार्क्स का एवरेज है, पांच बार पूछा गया है। इसके बाद हम चलेंगे सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड वाला जो है, तो ये दो नंबर का एवरेज है और अब तक तीन बार पूछा गया केवल आठ में से। इसके बाद डिडक्शन है, तो डिडक्शन में जीरो जीरो लिखा है, डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आ रहा है, लेकिन आपको पता है जब असेसमेंट करेंगे तो उसमें हर क्वेश्चन में ये काम आने वाला है, तो पढ़ तो हमको लेना है, ठीक है। यहाँ पर वेटेज जीरो, इसका मतलब ये नहीं पढ़ना नहीं है, वो हम आगे भी समझाएंगे आपको, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन इससे नहीं आया है, जीरो नंबर का वेटेज है, लेकिन पढ़ना ही है इसको। इसके बाद में कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, क्योंकि टोटल इनकम का कंप्यूटेशन करने के लिए इसकी जरूरत पड़ेगी आपको, और आपको पता है ये चीज़ का। चलिए सत्रह नंबर का एवरेज आ गया है, सेवनटीन मार्क्स, मतलब आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा वेट इसको है, लेकिन ये इसको करने के लिए पहले पांच हेड आपको करना जरूरी होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एडवांस टैक्स टीडीएस टीसीएस जो है, तो यहाँ पर नौ नंबर का एवरेज है और सात बार पूछा गया है। इसके बाद हम चलते हैं provision for filing of returns and self assessment, तो ये सेवन मार्क्स का एवरेज है, हर बार पूछा जा रहा है। तो ये देखिए यहाँ पर सिक्सटी मार्क्स का पेपर आ रहा है, पहले पैटर्न अलग था तो सेवेंटी फाइव का आता था, सिक्सटी मार्क्स का पेपर आ रहा है यहाँ पर, किससे, इनकम टैक्स से, और जीएसटी से आ रहा है फोर्टी मार्क्स का, ठीक है। हम यहाँ पर आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं जीएसटी। तो जीएसटी में यहाँ पर जीएसटी का जो इंट्रोडक्शन है उसमें जीरो मार्क्स का वेट है, दो बार पूछा गया है, अभी नहीं पूछ रहे हैं, लास्ट छः टाइम से नहीं आया है। सप्लाई, सप्लाई अंडर जीएसटी जो है उसका वेट जो है दो नंबर का एवरेज वेट है और चार बार पूछा गया है। इसके बाद चार्ज ऑफ जीएसटी है, ये फोर मार्क्स का एवरेज वेट है, छः बार पूछा गया अब तक आठ बार में से। एग्जम्पशन फ्रॉम जीएसटी है, ये पांच बार पूछा गया, तीन नंबर का एवरेज वेट है। इसके बाद time value, time and value of supply, तो टाइम ऑफ सप्लाई है, ये आपका दो नंबर का एवरेज है, पांच बार पूछा गया है। वैल्यू ऑफ सप्लाई है, तो वैल्यू ऑफ सप्लाई आपका यहाँ पर फाइव टाइम्स पूछा गया, थ्री मार्क्स का एवरेज है। इसके बाद आईटीसी देखिए इंपॉर्टेंट आ गया, इंपॉर्टेंट चैप्टर आ गया, आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट ग्यारह नंबर का एवरेज है और हर बार पूछा जा रहा है ये। इसके बाद रजिस्ट्रेशन हम चलेंगे तो रजिस्ट्रेशन भी हर बार पूछा जा रहा है, सेवन मार्क्स का एवरेज वेट है। इसके बाद टैक्स इनवॉइस जो है, debit note, credit note, e way bill, ये है फाइव मार्क्स का एवरेज है और छह बार पूछा गया आठ में से। इसके बाद पेमेंट ऑफ टैक्स है, तो पेमेंट ऑफ टैक्स आठ में से पांच बार पूछा गया है, दो नंबर का एवरेज है। रिटर्न्स जो हैं इनकम टैक्स, इसके जीएसटी के रिटर्न्स जो हैं, तो जीएसटी रिटर्न्स छह बार पूछा गया है, चार नंबर का एवरेज है। तो ऐसे हम देख रहे हैं टोटल फोर्टी थ्री तो 43 का यहाँ से आ रहा है, तो 60 वहाँ 43 यहाँ, तो टोटल हो गया 103 मार्क्स। तो 103 मार्क्स का पेपर आता है और 30 का मल्टीपल चॉइस आता है ऑब्जेक्टिव, ठीक है। तो पहले ऑब्जेक्टिव्स नहीं आते थे, अभी फिर ऑब्जेक्टिव्स आने लग गए, इसलिए यहाँ से पिछले छः अटेम्प्ट से ऑब्जेक्टिव आ रहे हैं, तो हमने छः अटेम्प्ट को ही लिया है। तो 103 नंबर का सब्जेक्टिव आएगा और 30 मार्क्स का ऑब्जेक्टिव पेपर आएगा, 133 मार्क्स का आएगा, उसमें से आपको करना है 100 का। यूं बोलते 30 तो आपको करना ही होगा, 30 में से 30 करना होगा, ठीक है। लेकिन ये जो 103 है इसमें से आपको 70, 70 मार्क्स का ही करना है। यहाँ पर 103 में से केवल 70 मार्क्स का पेपर अटेंड करना होता है, 33 मार्क्स आपको ऑप्शन पे क्वेश्चन, ऑप्शन पे क्वेश्चन मिलेंगे आपको। तो ये हमारा था पास्ट एग्जाम एनालिसिस। इससे हमने समझा कि कहाँ से पेपर पूछा जा रहा है, कौन से चैप्टर को कितना वेट दिया गया है और क्या फ्रीक्वेंसी है, किस तरीके से क्वेश्चन आ रहे हैं। चलिए, तो ये सारी चीज हमने समझी। अब हम बात करेंगे किसकी, एबीसी एनालिसिस। एबीसी एनालिसिस क्या होता है, इसमें हम क्या करते हैं, पूरे सिलेबस को ए बी सी तीन कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं। इससे क्या होता है कि, कि कैटेगरी पहले बनाई जाती है और फिर कैटेगरी के हिसाब से पढ़ा जाता है, तो इससे बहुत ज़्यादा फायदा होता है हमको। कैसे फायदा होता है वो भी बताएंगे। सबसे पहले समझते हैं ए बी सी होता क्या है। ए कैटेगरी में वो चैप्टर्स डालते हैं जो आसान चैप्टर होते हैं, जिनका वेटेज ऑफ मार्क्स अच्छा होता है, ईजी होते हैं और पढ़ने में आसान होते हैं, और आपको, आपके लिए क्या है, उन चैप्टर्स को पढ़ के स्कोर करना ईजी होता है, मतलब आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं उन चैप्टर्स को पढ़ के, बढ़िया नंबर का वेट होता है और आसान भी होता है। इस तरीके को हम ए कैटेगरी में डालते हैं। बी कैटेगरी में उनको डालते हैं जो एवरेज होता है, ना टफ होता है ना ईजी होता है, और मार्क्स भी उसका एवरेज से होता है। और सी कैटेगरी में उनको डालते हैं जो टफ होते हैं, बहुत ज़्यादा टफ है या जिनका वेटेज ऑफ मार्क्स बिल्कुल कम है, इस तरीके के चैप्टर्स को हम सी कैटेगरी में डाल देते हैं। तो ये एबीसी एनालिसिस हमने समझा क्या होता है। अब ए, अब strategy क्या रहती है, strategy ये रहेगी कि हम, हमको सबसे पहले ए कैटेगरी तैयार करनी है। ए कैटेगरी को इतना ज़बरदस्त तैयार कर लेना है कि उसमें पूरे से पूरे नंबर आएंगे। उसके बाद हमें बी कैटेगरी पे जाना है, बी कैटेगरी को भी इतना बढ़िया तैयार करना है कि पूरे से पूरे नंबर आएंगे। फिर उसके बाद में फिर सी कैटेगरी पे जाना है। मतलब कॉन्फिडेंस हमारा ए पे डेवलप करें पहले, फिर बी पे करें, फिर सी पे करें, ठीक है। टाइम बचता है तो फिर सी पे करें, नहीं तो आप ए और बी भी कर लेंगे तो मोर देन सफिशिएंट है, पास होने के लिए कोई दिक्कत नहीं आती है। लेकिन हमें वो स्टूडेंट बनना है। देखो दो तरीके के स्टूडेंट होते हैं, एक स्टूडेंट जिन्होंने हंड्रेड मार्क्स का पेपर पूरी तैयारी कर ली और पूरा सौ नंबर का अटेंड भी कर दिया, लेकिन उनके पच्चीस नंबर आए, तीस नंबर आए। दूसरे स्टूडेंट जिन्होंने मान लीजिए एटी मार्क्स की तैयारी करी, लेकिन एटी मार्क्स में से उनके सेवेंटी फाइव आ गए। तो हमें वो स्टूडेंट बनना है कि जितना हमने किया उसमें कोई नंबर नहीं काट पाए, परफेक्शन हो हमारा, बहुत ज़बरदस्त परफेक्शन के साथ हमको पढ़ना है। यही strategy काम करेगी, ये strategy आपको विन कराएगी, ये strategy से आप फायदे में रहेंगे, इसका बहुत बड़ा बेनिफिट आपको मिलने वाला है। तो पूरा कोर्स कर लें, पूरा कोर्स कर लें, पूरा कोर्स करके जाएं, वो गलत थॉट है, उस तरीके के पीछे नहीं भागना है। जितना हम करेंगे, स्ट्रांग करेंगे, ज़बरदस्त करेंगे, पूरे पूरे मार्क्स लेके आएंगे, वैसा हम तैयार करेंगे। ये हमारी पॉलिसी होनी चाहिए, ये हमारी strategy होनी चाहिए, ये आपको डेफिनेटली सक्सेस तक पहुंचाएगी पहुंचाएगी। चलिए अब हम देखते हैं एबीसी एनालिसिस। तो देखिए एबीसी एनालिसिस में।
देखिए एबीसी एनालिसिस है कैटेगरी ए, कैटेगरी ए में चैप्टर नंबर टू है रेजिडेंशियल स्टेटस वाला जो चैप्टर है, फाइव मार्क्स का है, बहुत आसान चैप्टर है, आपको पता है, बहुत इजी चैप्टर होता है, ठीक है। इसके बाद में और ये आठ में सात बार पूछा जा रहा है, मतलब लगभग हर बार आ रहा है, तो आपके अटेम्प्ट में भी आने के पूरे चांस है इसका, ठीक है। तो फाइव मार्क्स आपको बहुत आसानी से मिल जाते हैं ये वाले ना, इट्स वेरी ईजी। इसके बाद हेड्स ऑफ इनकम, अब हेड्स ऑफ इनकम तो सारे ही पढ़ने होते हैं क्योंकि उसके बिना हम लोग कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम नहीं कर पाते, तो हेड्स ऑफ इनकम और डिडक्शन हमको पढ़ना है, ठीक है। और सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड और क्लबिंग भी पढ़ना होता है, बिकॉज कि उसके बिना भी हम क्या टोटल इनकम टोटल इनकम का कंप्यूटेशन नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए सबको यहाँ पर ले लिया गया है। सैलरीज है, हाउस प्रॉपर्टी है, बिजनेस प्रोफेशन है, कैपिटल गेन है, अदर सोर्सेज, पांचों हेड आ गए, उनका जो भी वेटेज हम ऑलरेडी डिस्कस कर देख ही चुके हैं पांच एग्जाम में, यहाँ पर भी लिखा हुआ है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है हमको। आगे बढ़ते हैं, ये आ गया हमारा क्लबिंग, थ्री मार्क्स का है, एवरेज फाइव मतलब पांच बार पूछा गया है आठ में से, और ये क्लबिंग काम आएगा आपको कंप्यूटेशन में भी। चलिए इसके बाद चलते हैं, सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड दो नंबर का है, तीन बार पूछा गया है। चलिए डिडक्शन वैसे जीरो नंबर का है, लेकिन अब इसके बिना तो आपका टोटल इनकम का कंप्यूटेशन नहीं हो पाएगा ना, इसलिए ये पढ़ना आपको एक कैटेगरी पूरा ही पढ़ना होता है, तब आप कंप्यूटेशन तक पहुंच पाते हैं। तो सत्रह नंबर का कंप्यूटेशन आता है, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम सेवनटीन मार्क्स का एवरेज वेट है, तो ये हमको करना ही है। तो यही हमने देखा है, ये इनकम टैक्स जो है उसमें से ये चैप्टर्स करने हैं, ये चैप्टर्स जो है आसान भी पढ़ेंगे, और ये हेड्स ऑफ इनकम करे बिना तो फिर इनकम टैक्स ही हमें क्या समझ में आएगा, इसलिए ये तो हमको पढ़ना ही होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम जीएसटी में चलते हैं। चार्ज ऑफ जीएसटी फोर मार्क्स का एवरेज है, छह बार पूछा गया है, बिल्कुल आसान टॉपिक होता है चार्ज ऑफ जीएसटी। इसके बाद हम चलते हैं एग्जम्पशन फ्रॉम जीएसटी, थ्री मार्क्स का है, इजीली हैंडल हो जाता है, बढ़िया से हम कर लेते हैं, पांच बार पूछा गया है। इसके बाद हम चलते हैं time and value of supply, तो वैल्यू ऑफ सप्लाई हम यहाँ पर ले रहे हैं, ठीक है, थ्री मार्क्स का है ये, ईजी पड़ता है बिल्कुल, ठीक है। इसके बाद इनपुट टैक्स क्रेडिट आईटीसी, आईटीसी आपको पता ही है, इनका input tax credit important chapter है, काफ़ी अच्छा वेटेज है, आपको पढ़ेंगे आराम से आता है समझ में। इसके बाद रजिस्ट्रेशन है, सेवन मार्क्स एवरेज वेट है, हर बार पूछा जा रहा है। तो आप देखिए सेवेंटी मार्क्स का ए कैटेगरी में से सेवेंटी मार्क्स का डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन हैं और मल्टीपल चॉइस आ रहे हैं ट्वेंटी मार्क्स के। ट्वेंटी मार्क्स का हमने कैसे निकाला है, प्रपोर्शनेट करा हमने। प्रपोर्शनेट कैसे करा कि एक सौ तीन नंबर का डिस्क्रिप्टिव आता है तो एक सौ तीन नंबर में से सत्तर नंबर का ए कैटेगरी में, एक सौ तीन नंबर में से सत्तर नंबर करेंगे तो लगभग सेवेंटी परसेंट होता है, ठीक है। तो ऐसे ही थर्टी का सेवेंटी परसेंट लगभग ट्वेंटी होता है, ठीक है। तीस नंबर के मल्टीपल चॉइस आते हैं, उसका सेवेंटी परसेंट लगभग लगभग सेवेंटी अप्रॉक्स सेवेंटी परसेंट ले रहे हैं हम लोग, तो यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स आता है, ठीक है। तो ये भी, ये हमने देखा टोटल यहाँ पर नाइन्टी मार्क्स हो गया, तो हम नाइन्टी मार्क्स का पेपर अटेंड कर सकते हैं किसको, 90 मार्क्स का पेपर जब अटेंड हो सकता है किसको पढ़ के, ए कैटेगरी को पढ़ के, और ये हमने ज़बरदस्त तैयारी के साथ कर लिया, ज़बरदस्त तैयारी, तो आप मान के चलिए कि आपको पास होने से कोई नहीं रोक सकता, ये आपको सफिशिएंट है पास कराने के लिए। तो इतना सा कोर्स पढ़ के आराम से हम लोग यदि 75, 80, 85 जितने भी मार्क्स ला पाएंगे तो फिर इससे बढ़िया कुछ भी नहीं है। पूरे कोर्स के पीछे भागने से बेहतर होता है जो पढ़ें परफेक्ट पढ़ें, जो करें परफेक्ट करें, इतना परफेक्ट करें कि उसमें फुल मार्क्स आए आपके। चलिए इसके बाद हम चल रहे हैं chapter number 9। Chapter number 9 है एडवांस टैक्स टीडीएस, ठीक है, एंड टीसीएस। तो यहाँ पर देखिए 9 मार्क्स का एवरेज वेट है, ठीक है, 7 बार पूछा गया 8 में से। इसके बाद provision for filing returns of income and and self assessment, ये 7 मार्क्स का है और आठ, आठ बार पूछा गया, मतलब हर बार पूछा जा रहा है। ये चैप्टर एवरेज से चैप्टर है, वेटेज ऑफ मार्क्स भी अच्छा है, तो कुल मिलाकर ये चैप्टर्स हम करते हैं तो हमको मार्क्स हमको मिलते हैं, डेफिनेटली फ़ायदा होता है, ठीक है। ये बी कैटेगरी है, यहाँ पर इस तरीके के चैप्टर्स हैं जो ठीक है, बहुत ईजी भी नहीं है तो बहुत टफ भी नहीं है, इनको यहाँ पे डाला गया है। इसके बाद हम जीएसटी में चल रहे हैं, जीएसटी में देख रहे हैं हम debit note, credit note, tax invoice, e way bill, tax invoice, debit note, credit note और ई वे बिल 5 मार्क्स का एवरेज वेट है। रिटर्न्स 4 मार्क्स का एवरेज वेट है। Time and value of supply में से टाइम ऑफ सप्लाई, क्योंकि वैल्यू हम पढ़ चुके हैं ए कैटेगरी में, तो 2 मार्क्स का एवरेज वेट है। तो टोटल 27 नंबर के डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं और मल्टीपल चॉइस का प्रोपोर्शनेट हम निकाला है तो 8 नंबर का मल्टीपल चॉइस है, टोटल 35, टोटल हो गया 35, 35 मार्क्स के क्वेश्चन इस पोर्शन से आ रहे हैं। तो आप देखेंगे 90 तो यहाँ हो गया ए कैटेगरी में और 35 ही हो गया, 90 और 35 125, 125 मार्क्स का पेपर यदि इस पोर्शन से आ रहा है तो हम almost paper, almost, almost paper 90 to 100 marks का पेपर आराम से अटेंड कर सकते हैं। तो मैं आपको बोलूँगा यदि 90 से 100 मार्क्स का पेपर यदि इससे अटेंड हो सकता है, ठीक है, तो सी कैटेगरी नहीं भी पढ़ेंगे तो काम हो जाएगा, पहली चीज़। दूसरी चीज़, ए और बी पे जब कॉन्फिडेंट हो जाएंगे कि पूरे पूरे आएंगे तब फिर आप बी सी में जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तब फिर आप सी में जा सकते हैं, उसमें कोई समस्या नहीं है। चलिए इसके बाद अब हम चलते हैं सी कैटेगरी। तो अब आप देखिए यहाँ पर एग्जम्प्टेड इनकम है, डायरेक्ट क्वेश्चन आता नहीं है, इसका यूज़ भी बहुत ज़्यादा नहीं है कहीं, इसलिए 2 मार्क्स का है और 3 बार पूछा गया, बेसिक कॉन्सेप्ट से क्वेश्चन ही नहीं आ रहा है, तो ये बिल्कुल वैसे चैप्टर्स हैं। ये वाला चैप्टर लेंदी भी बहुत है और वेटेज ऑफ मार्क्स भी नहीं है, इसलिए छोड़ भी देंगे तो चलेगा, बेसिक कॉन्सेप्ट भी छोड़ देंगे चलेगा, केवल वो पढ़ लें। असेसमेंट ईयर क्या होता है वो तो वैसे भी सबको आता है, assessment year, previous year, assessee वगैरह वगैरह, ठीक है। चलिए इसके बाद में जीएसटी है तो payment of tax 2 marks का है, सप्लाई अंडर जीएसटी 2 मार्क्स का है, और लास्ट में GST in India zero marks का है, इंट्रोडक्शन जो है जीरो मार्क्स का है। तो ये हमने देखा टोटल डिस्क्रिप्टिव कितना, ओनली सिक्स मार्क्स और multiple choice question only two marks, तो टोटल आठ नंबर का ही वेट है। तो सी कैटेगरी में वैसे चैप्टर्स हैं जिनको बहुत ही कम वेट है, तो इनको आप इनको छोड़ भी देंगे ना तो आपको कोई नुकसान होने वाला नहीं है। आप ज़्यादा से ज़्यादा दो चार पाँच नंबर का या सात नंबर का आठ नंबर का पेपर कम अटेंड कर पाओगे तो क्या हो जाएगा, कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा। आप 90 में से 85 ला सकते हैं, तो वो ज़्यादा बेटर strategy होती है। ये sure success strategy यही होती है कि जितना करो उतना परफेक्ट करो, जितना करो उसमें से पूरे पूरे नंबर आ जाएं। ये होती है sure success strategy. तो हमको वही स्टूडेंट बनना है कि जो पढ़ेंगे ज़बरदस्त पढ़ेंगे, पूरे पूरे नंबर लाएंगे, बजाय कि कोर्स पूरा पढ़ के जाएंगे और नंबर नहीं आएंगे। वो स्टूडेंट हमें नहीं बनना है, इसलिए ये strategy बताई गई है। चलिए डेफिनेटली आप इसको आप, आप इसको फॉलो करें और इसका फ़ायदा आपको मिलेगा। आपके 10 परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट तक नंबर बढ़ेंगे। आप करके देखिएगा, आपको पता चलेगा इस चीज़ का कि आपके मार्क्स डेफिनेटली बढ़ रहे हैं। चलिए मेरी बेस्ट विशेज है उन स्टूडेंट्स के लिए जो स्टूडेंट्स मई 2022 में इंटरमीडिएट का एग्जाम देने जा रहे हैं। Okay, all the best, bye.